हम चर्च आते हैं परमेश्वर से मिलने के लिए, प्रेज़ the Lord, परमेश्वर के मन को जानने के लिए, परमेश्वर की आशीषों को पाने के लिए। लेकिन कभी कभी सवाल उठता है कि यीशु मसीह धरती पर क्यों आया? हालेलुया। क्यों आया यीशु मसीह धरती पर? क्या करने के लिए आया? और यीशु मसीह के आने से क्या हमें मिला है? हालेलुया। ये सारे सवाल जो हैं ये हमें जानना जरूरी है कि यीशु मसीह के आगमन का, उसके आने का क्या वजह है, क्या कारण है कि यीशु मसीह आया और परमेश्वर ने उसको हमें बलिदान दिया। सब सब लोग जानते हैं कि यीशु मसीह के बलिदान से हम लोग शुद्ध हुए, हम लोग पवित्र हुए। Praise the Lord. हमारे पापों से उसने हमको शुद्ध किया, श्रापों से उसने हमको शुद्ध किया। हालेलुया। और परमेश्वर ने हमें एक नया बना दिया, नया जीवन दे दिया। लेकिन नया जीवन उसने क्यों दिया? हेलो, नया जीवन परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें क्यों दिया? क्यों उसने हमारी आत्मा को जिंदा किया? क्यों उसने हमारे नए मन को नया किया? क्यों उसने हमें अपनी आत्मा को उड़ेल दिया हमारे अंदर? क्यों क्यों दिया उसने? ताकि हम इस नए मन के द्वारा एक नई आत्मा में परमेश्वर को, परमेश्वर के वचन को, परमेश्वर के मन को, परमेश्वर के प्रॉमिसेस को, परमेश्वर की वाचा को समझ सकें और अपने मन में बसा सकें। Hallelujah, praise the Lord. हम उत्तराधिकारी हैं। Praise the Lord. हमें हम हमें पिता क्या हमें पिता मिला है और पिता ने हमें पुत्र बनाया है, यानी कि ऐसे पुत्र हम उत्तराधिकारी हैं। लेकिन उत्तराधिकार में हमें क्या क्या मिला है यह जानना बहुत जरूरी है। हालेलुया। हमारी वसीयत क्या है? हमारे मां बाप ने हमारे लिए क्या छोड़ा है? मेरे पिता ने मुझे वसीयत में, उत्तराधिकार में क्या दिया है, ये जानना जरूरी है कि नहीं है? Hallelujah, praise the Lord. ये पिता के लिए भी जरूरी है और बेटे के लिए भी जरूरी है। बेटे को जानना जरूरी कि मेरा पिता मेरे लिए क्या छोड़कर गया है। पिता को यह जानना जरूरी है, पिता को बताना जरूरी है कि मैं अपने बेटे के लिए क्या छोड़कर जा रहा हूं। इसलिए यीशु का आना आपको उस उत्तराधिकार से मिलवाता है, आपको आपकी जो चीजें हैं उससे आपको मिलवाता है। Hallelujah, praise the Lord. वो बताना चाहता है कि तुम्हें क्या मिला है, तुम किस योग्य हो, तुम्हारा पिता तुम्हारे लिए क्या छोड़ गया है। हम कभी कभी संकट में आते हैं, मुसीबतों में आते हैं, हम परेशान हो जाते हैं, हम हिल जाते हैं। शैतान हमारे जीवन में झूठ बोलता है, हमें डराता है और हम बेचैन हो जाते हैं, विचलित हो जाते हैं कि हमारे जीवन का क्या होगा, हमारे पास क्या है। हमारी नौकरी छूट जाती है, हम कहते हैं अरे अब क्या है, अब जीवन जिंदगी गई। हमारा धंधा मान लो चौपट हो गया, अरे अब क्या है। वो एक बैंक बंद हो गया, कितने लोगों ने आत्महत्या कर ली हमने सुना है, क्योंकि उनके जीवन की पूंजी उसी बैंक में थी। Praise the Lord. तो एक बैंक ने कितने लोगों को, क्योंकि उनका आश्रय सिर्फ बैंक था। अगर उनका आश्रय यीशु मसीह होता, परमेश्वर होता, तो वो आत्महत्या नहीं करते। उनको पता है कि मेरा पिता मेरे साथ है। Hallelujah, praise the Lord. तो ये जानना जरूरी है। इसलिए भजन संहिता एक सौ उन्नीस का तिहत्तर क्या कहता है, पढ़िए बेटा।
तेरे हाथों से मैं बनाया और रचा गया हूँ।
हाँ हाँ, तेरे हाथों से मुझे तूने रचा है और संवारा है, ताकि मैं उस आशीष को जो मेरे लिए तूने रखी है उसको समझ सकूं, जान सकूं। Praise the Lord. वो सर्वशक्तिमान पिता मेरा परमेश्वर मेरा पिता है, लेकिन वो मेरे लिए क्या छोड़कर गया है, इसलिए उसने मेरे मन को शुद्ध किया है, इसलिए उसने अपनी आत्मा को मेरे अंदर डाला है, ताकि मैं ये जान सकूं कि मेरी वसीयत क्या है, मेरे पास कौन सी दौलत है। हालेलुया। जानना चाहते हैं आपके पास कितनी दौलत है? जानना चाहते हैं कि नहीं? हालेलुया। आज की सभा में मैं आपको बताऊंगा कि आप कितने अमीर हैं, आपके पास क्या है और आप क्या कर सकते हैं। इसी चिंता नहीं कर रहे हैं। आज मेरे पास क्या है। उत्पत्ति नौ आठ और नौ पढ़िए। या नोह की बात हो रही है। नोहा जो कि परमेश्वर का चुना था, और परमेश्वर ने कहा तू ही धर्मी है, इस धरती पर मुझे कोई धर्मी नहीं दिखता है, कोई खरा व्यक्ति नहीं दिखता है, नोहा एक सिर्फ तू है। हालेलुया। और तुझे मैं बचाऊंगा। Praise the Lord. और यहां पर उसके बाद नोहा के साथ उसने वाचा बांधी। उत्पत्ति नौ आठ और नौ पढ़िए बेटा। फिर परमेश्वर ने नोहा और उसके पुत्रों से कहा, पढ़िए।
फिर परमेश्वर ने नूह और उसके पुत्रों से कहा, सुनो, मैं तुम्हारे साथ और तुम्हारे पश्चात जो तुम्हारा वंश होगा उसके साथ भी वाचा बांधता हूँ।
हाँ, हालेलुया, प्रेज़ the Lord. ध्यान दीजिए वो क्या कह रहा है, मैं तेरे साथ और जो तेरा वंश होगा उसके साथ ये वाचा बांधता हूं। हम किसके वंश हैं?
हम नोहा, देखिए इब्राहिम का वंश होता है, लेकिन इब्राहिम नोहा से निकला है। Praise the Lord. तो हम लोग नोहा के हैं और हम किसके वंश हैं? नोहा के। हमारे पूर्वज नोहा के हैं, नोहा हमारा पूर्वज है। तो परमेश्वर कहता है कि मैं तेरे लिए वाचा बांधता हूं और तेरे लिए नहीं, तेरे वंश के लिए। Praise the Lord. यानी कि जो वाचा उसने नोहा के साथ बांधी वो तो उसके संग काम की, क्योंकि उसने क्या वाचा बांधी कि मैं संसार को खत्म कर दूंगा लेकिन तुझे बचा के रखूंगा, तेरे परिवार को बचा के रखूंगा, उसको खत्म नहीं करूंगा। मैं संसार को खत्म कर दूंगा लेकिन तुझे नहीं खत्म करूंगा, क्योंकि जो आपका सृष्टि है वो पूरी तरीके से दुष्टता से भर गई है। हालेलुया। यानी कि जो वाचा नोहा के साथ थी वो वाचा हमारे संग बंधी हुई है। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर क्या चाहता, यीशु मसीह क्या चाहता, क्यों उसने हमारे मन को नया किया? ताकि हम उस नई वाचा को, वो वाचा जो हजारों साल पहले, तकरीबन छह हजार साल पहले परमेश्वर ने नोहा के साथ बांधी थी, उस वाचा को हम अपने अंदर रखकर विश्वास करें कि जिस तरीके से नोहा बचाया गया था, जिस तरीके से नोहा का परिवार बचाया गया था, मैं भी इस धरती पर बचाया जाऊंगा। Praise the Lord. इसीलिए यीशु आया। इसीलिए वो क्या कह रहा है कि मैंने तुझे रचा और संवारा है। यीशु मसीह रोज हमें संवारने का काम करता है, हमारे मन को बनाता है, तैयार करता है कि वो वाचा, वो प्रॉमिस जो परमेश्वर ने दिया है वो तुम्हारे हैं, हमें विश्वास के संग लेना है उसको। हालेलुया। Bible बताती है नोहा पांच सौ साल का था, उसके तीन बेटे थे, शेत, हेपेत और शाहाम। हालेलुया। और ये जो तीन बेटे थे, इसके द्वारा उसका उसका परिवार था। तीन बेटे, उसके बहुएं और पति पत्नी। हालेलुया। आठ लोग थे ये लोग। और परमेश्वर ने इससे कहा कि तू ही खरा है, मैं तुझे छोड़ दूंगा और सारे दुनिया को खत्म कर दूंगा, तू जहाज बना। समझने की कोशिश करिए इस वचन को। नोहा से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। उस समय नोहा के पास कुछ नहीं था, उसने आज तक जहाज नहीं देखा था, वो कहीं रेगिस्तान में रहता था, वहां पर जल भी नहीं था, उस समय तक बारिश भी नहीं होती थी। और परमेश्वर ने उसे जिम्मेदारी दी कि तुझे जहाज बनाना है और दुनिया को बताना है कि परमेश्वर इस धरती को खत्म करने वाला है, इसलिए पश्चाताप करो और परमेश्वर के लिए फिरो ताकि तुम बच सको। Praise the Lord. Bible कहती है तकरीबन सौ से एक सौ बीस साल लगे नोहा को वो जहाज बनाने में। तकरीबन सौ से एक सौ बीस साल लगे नोहा को दुनिया को सुसमाचार फैलाने में।
कि परमेश्वर ने मुझसे क्या कहा है। वो जहाज बनाता था, लोग पूछते थे क्यों बना रहा है भाई जहाज? नोहा बोलता था कि परमेश्वर ने मुझे कहा है जहाज बना, क्योंकि जल प्रलय आने वाली है, धरती खत्म हो जाएगी, मैं धरती को नष्ट कर दूंगा, इसलिए जो जहाज में रहेगा वही सुरक्षित होगा। हालेलुया। उसने पूरी धरती को, उस समय कितने लोग रहते थे? जनसंख्या उस समय धरती की थी तकरीबन ग्यारह लाख रुपए, ग्यारह लाख आदमी रहते थे उस समय पूरी धरती पर। उस समय की जनसंख्या थी तकरीबन ग्यारह लाख, और एक सौ बीस साल लग गए नोहा को जहाज बनाने में, एक सौ बीस साल लग गए उसे बताने में दुनिया को। लेकिन आपको पता है उस समय इतना भ्रष्ट था माहौल, उस समय इतना पाप था धरती पर, कोई परमेश्वर की बात सुनना नहीं चाहता था, कोई परमेश्वर को जानना नहीं चाहता था। नोहा का मजाक उड़ाते थे, तू पागल हो गया है, आज तक आकाश से बारिश नहीं हुई, कहीं हमने झरना नहीं देखा, कहीं हमने कहीं हमने पानी नहीं देखा, हम रेगिस्तान में हैं और तू कहता है कि जल प्रलय से दुनिया खत्म हो जाएगी। पागल हो गया तू, पागल हो गया है। Praise the Lord. लेकिन आप देखिए, नोहा ने उस वाचा को, उस वचन को थाम के रखा था कि तू धर्मी है, मैं तुझे बचाऊंगा। Praise the Lord. एक साल नहीं, दो साल नहीं मेरी बहन, एक सौ बीस साल तक उस वचन को उसने थामे रहा। उस समय कोई Bible नहीं थी, कोई नबी नहीं था, परमेश्वर आमने सामने नहीं आया, उसने बोला और वो एक सौ बीस साल तक परमेश्वर के साथ सुसमाचार देता रहा। लेकिन उस ग्यारह लाख की आबादी में से एक आदमी भी परमेश्वर की ओर नहीं मुड़ा। Bible कहती है एक आदमी, एक आदमी भी उसकी बातों को उसने नहीं माना, सही नहीं माना, परमेश्वर की ओर नहीं मुड़ा, पश्चाताप नहीं किया। लेकिन फिर भी नोहा ने जो उस वचन को थामा हुआ था वो डगमगाया नहीं, उसका विश्वास कमजोर नहीं हुआ। वो जहाज को बनाता रहा, वो सुसमाचार देता रहा, वो विश्वास में जीता रहा कि मैं परमेश्वर के द्वारा बचाया जाऊंगा और मेरे परिवार का उद्धार होगा। Hallelujah, praise the Lord. आज दस आदमी को आप आप बोलिए और दस आदमी आपकी बात नहीं माने, आपके मन में सवाल उठता है, दस आदमी, मैं सबको बोल रहा हूं, दस आदमियों को बोला, दस आदमी कहते नहीं यीशु मसीह प्रभु नहीं है, तो आप सोचते कहीं मैं गलत तो नहीं हूं, अरे कोई आ ही नहीं रहा। मैं बीस आदमियों को बोलता हूं, कोई नहीं आ रहा।
Praise the Lord. मैं दस साल से बोल रहा हूं, कोई नहीं आ रहा। आप कमजोर पड़ जाते हैं। अरे पास्टर मैं तो यहां भी गई, मैं तो वहां भी गई, वहां भी गई, यहां भी गई, लेकिन कोई नहीं आ रहा है। हालेलुया। मेरी बहन, आपका पूर्वज नोहा, जिसने एक सौ बीस साल तक प्रचार किया, लेकिन फिर भी टकमकाया नहीं। यही वो वचन है, यही वो प्रॉमिस है मेरी बहन कि हमें थाम के चलना है। मेरा यीशु आएगा और मुझे लेके जाएगा। परमेश्वर के मुख से जो बात निकली है वो पूरी होगी। मैं आपको चैलेंज करता हूं और मैं आपको आज आज भविष्यवाणी करता हूं कि वो वक्त बहुत जल्द आने वाला है, बहुत जल्द आने वाला है। अगर आप इस चीज को हल्के में ले रहे हैं तो आप नादान हैं। परमेश्वर में एक हो जाइए, आपका मन नया हो गया है। Praise the Lord. Romans twelve two, Romans बारह का दो। अगर आप हल्के में ले रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं। आप कलीसिया आने में देरी करते हैं, परमेश्वर के चरणों में आने में आलस करते हैं, प्रार्थना करने में देरी करते हैं, घर में प्रार्थना नहीं करते हैं आप लोग। मेरी बहन प्लीज, मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं, प्रार्थना में रहिए ताकि वो आत्मा जो आपके अंदर परमेश्वर ने दी है वो काम कर सके।
Praise Lord. Hallelujah.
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 सबसे पहला काम परमेश्वर के वचनों पर विश्वास करना, प्रार्थना में रहना। बाकी दूसरे काम सेकेंडरी हैं। हो सकता है दस लाख कमाते हो, सेकेंडरी है। उसमें बहुत से लोग होंगे अमीर। नोहा के समय जब बारिश पड़ी और जल प्रलय आई, आपका पैसा काम नहीं आएगा मेरे भाई, आपकी दौलत काम नहीं आएगी, आपका बंगला काम नहीं आएगा, आपकी गाड़ी काम नहीं आएगी। काम आएगा तो सिर्फ परमेश्वर का आशीष। और अगर आपने परमेश्वर के लिए अपने आप को समर्पित किया है, वो आपको उठाएगा और लेकर जाएगा। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए वो क्या कहता है, पढ़िए बेटा,
इस संसार के सदृश न बनो।
इस संसार के सदृश ना बनो। यीशु कहता है मैंने तेरे मन को नया किया है, मैंने तेरी आत्मा को जिंदा किया है। अब इस संसार के सदृश मत बन, अब इस संसार को अपने अंदर मत रख।
क्योंकि जब तक संसार नहीं निकलेगा, जब तक तेरा मन जो नया है उस मन में प्रभु कैसे आएगा? नोहा के मन में कुछ भी नहीं था। वो सोते, जागते, उठते, बैठते, एक ही चीज उसे याद थी, परमेश्वर का वादा, परमेश्वर का वचन। वो कोई काम नहीं करता था, सिर्फ उठता था, प्रार्थना करता था और जहाज बनाने में लग जाता था। उसने जहाज आज से पहले देखा नहीं था, उसने जहाज आज से पहले बनाया नहीं था। Praise the Lord. कौन सा जहाज उसने बनाया? कौन सा जहाज वो बना रहा था? समुद्र में चलने वाला जहाज नहीं, जल प्रलय पर विजय पाने वाला जहाज। हालेलुया। एक सौ पचास दिन तक पानी रहा धरती पर और दो सौ इकसठ दिन तक पानी घटता रहा। कितने दिन रहे नोआ लोग अपने जहाज में, पता है आपको कितने दिन रहे? तीन सौ इकहत्तर दिन, यानी एक साल से ऊपर। तीन सौ इकहत्तर दिन नोहा और नोहा का परिवार कहां रहा? जहाज में। किसके साथ रहा? जानवरों के साथ। आपके सगे संबंधी नहीं थे वहां पर, कोई टीवी नहीं था, खेल खेलने के लिए बैडमिंटन भी नहीं था, गिल्ली डंडा भी नहीं था। Praise the Lord. क्यों? क्योंकि सौ साल नोहा ने प्रार्थना में बिताया और वही प्रार्थना में उसकी स्थिरता उसके बच्चों के साथ एक साल ग्यारह दिन तक उसके साथ रही। प्रार्थना कर रहे थे, प्रार्थना में। Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर हम, हम हमारे जीवन में वादा करता है और हम सोचते हैं कि परमेश्वर कल से हमारे जीवन में काम करना शुरू कर देगा। करता है परमेश्वर। नोहा को परमेश्वर ने बोला कि जहाज बना और मैं इस पूरी धरती को जल प्रलय से खत्म कर दूंगा। जहाज तैयार हो गया। Praise the Lord, hallelujah. आपको पता है दो दो जानवर, हर जाति के दो दो जानवर। हालेलुया। आप जानवरों के पास जाएंगे ना तो जानवर भाग जाएंगे। भागते कि नहीं भागते? भागते कि नहीं भागते? Praise the Lord. आप सोचिए कि कितनी जातियों के जानवर थे और कितने अधिक जानवर थे। अगर वहां शेर था तो शेर अकेला नहीं होगा, उनकी जातियों में में से भी नर और मादा चुने गए। Hello, praise the Lord. और Bible कहती है कि वो जानवर अपने आप जहाज के अंदर आए, नोहा को लेके जाना नहीं पड़ा उसको। Praise the Lord. जानवर भी जानते हैं कि प्रभु कौन है, प्रभु की आज्ञा क्या है। हालेलुया। तीन सौ इकहत्तर दिन रहे और जब जहाज बन गया, जल प्रलय से पहले नोहा और नोहा का परिवार जहाज के अंदर गया। परमेश्वर ने दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। हालेलुया। सात दिन तक कुछ नहीं हुआ, वो अंदर बैठे रहे, पानी नहीं आया, बारिश नहीं हुई, सोते नहीं खुले जल के। सात दिन तक पूरा परिवार कहां था? जहाज के अंदर। खिड़कियां बंद, दरवाजा बंद। हेलो मेरे भाई, परमेश्वर जब आपके जीवन में काम करता है तो वो जांचना चाहता है कि आप उससे कितना प्रेम करते हैं। नोहा के द्वारा वो एक वंश, एक जाति, एक दुनिया को बसाना चाहता था वो। Praise the Lord. सात दिन तक पूरा परिवार जानवरों के साथ, कोई शोर शराबा नहीं हो रहा है। Bible ने कहीं नहीं कहा, प्रार्थना में थे, विश्वास कि प्रभु ने मुझे जीवन दिया है। हालेलुया। मेरी बहन, आज आपको परमेश्वर ने नया किया है। उस नए होने की कीमत को समझिए, उस नए जीवन की कीमत को समझिए जो हमें मिल चुका है। उस कीमत को समझिए। परमेश्वर ने हमें एक नया जीवन दिया है, हम नई सृष्टि में आ गए हैं। एक नया जीवन, एक नई शक्ति, एक नया ज्ञान परमेश्वर ने रखा है मेरे लिए। वही चाहता है यीशु मसीह, इसलिए धरती पर आकर उसने शुद्ध किया ताकि हम इन सारे ज्ञान को समझ सकें, ताकि हम रह सकें। जैसे नोहा समझ गया था, उसके बच्चे समझ गए थे। Praise the Lord. तीन सौ इकहत्तर दिन नोहा और नोहा का परिवार जहाज के अंदर था।
इसलिए वो कहता है, पौलुस रोमियो की पत्री में कहता है कि संसार के सदृश ना बनो। Bible नहीं कहती है, लेकिन सात दिन के अंदर जैसे नोहा का परिवार जहाज के अंदर होगा, पहला दिन वहां पर लोग आए होंगे, अरे नोहा <laughs> बारिश नहीं आई, एक दिन गुजर गया बेवकूफ, अभी भी बाहर आ जा। उसके बच्चे के दोस्त आए होंगे, सहेलियां आई होंगी, रिश्तेदार मामा चाचा ताऊ आए होंगे, अरे नोहा काम काफी पड़ा हुआ, आजा, क्या खाएगा, एक दिन हो गया तू अंदर है, जहाज के अंदर है, बारिश नहीं आई, दो दिन हो गया, अबे तीन दिन हो गया, पागल है। नोहा ने कहा नहीं, मेरे पास परमेश्वर का वचन है। Praise the Lord. हमें उस वचन को थाम के रखना है जो प्रभु ने हमको दिया है। मुझे वो कभी नहीं छोड़ेगा, मुझे वो कभी नहीं त्यागेगा। वो मेरा पिता है, वो मेरा चरवाहा है, वो मुझे हरी हरी चाहिए चराइया में ले चलेगा, मुझे कोई कमी घटी कभी नहीं होगी। Praise the Lord. चाहे मैं अंधकार की तराइयों में जाऊं, चाहे मैं कहीं से भी जाऊं, प्रेज the Lord, मेरा पिता मेरा चरवाहा है, मुझे कोई कमी घटी कभी नहीं होगी। वचन को थाम के रखिए, उसके मुख से निकला हुआ हर वचन स्थिर है। जब आप वचन को थामेंगे तो वो काम करेगा। नोहा ने उस वचन को थामा, उसके परिवार ने उद्धार पाया। उन ग्यारह लाख लोगों ने वचन को नहीं थामा, नाश हो गए। वचन उनके लिए भी था। Praise the Lord. वचन उनके लिए भी था, ये वाचा उनके लिए भी थी जो ग्यारह लाख थे। नोहा ने बताया, प्रभु कह रहा है अगर तुम विश्वास करोगे, पश्चाताप करोगे, प्रभु के वचन पे चलोगे तो तुम लोग बच जाओगे। ये वचन उनके लिए भी था और सबके लिए था, लेकिन नोहा के परिवार ने वचन को ले लिया। Praise the Lord. मेरी बहन, उस वचन को थामे रखिए। मेरा यीशु मेरे साथ है। Praise the Lord. निश्चय ही मेरी भलाई है, सदा की है। Hallelujah. Praise the Lord. इसलिए वो कह रहा है संसार के सदृश ना बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदले। जब आप नई सृष्टि में आ गए हैं तो आप बदले हुए दिखे लोगों को।
आपका मन बदल जाए, आप अपने मन को प्रभु के अनुसार लेकर जाइए, संसार की ओर नहीं। हालेलुया। नोह ने क्या किया? अपने मन को, अपने स्वभाव को परमेश्वर के वचन के अनुसार ढाल दिया। परमेश्वर ने कहा है वो आएगा और जल प्रलय होगी, लगा रहा वो सुबह से शाम तक जहाज बना रहा है। अब आप सोच रहे होंगे सुबह शाम तक जहाज बना रहा तो खा क्या रहा होगा, खाता कहां से होगा? यही तो आप परमेश्वर को नहीं जानते हैं। जब आप परमेश्वर के लिए जीते हैं, जब आप परमेश्वर के लिए समर्पित होते हैं मेरी बहन, परमेश्वर स्वर्ग खोल देगा आपके लिए। आप नहीं जानते परमेश्वर को, और परमेश्वर चाहता है कि मैं अपने बच्चों के लिए स्वर्ग खोलूं, वो देखें मेरे बच्चे। Praise the Lord. स्वर्ग का दरवाजा खोल देगा वो। विश्वास करिए। अपने मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली भावती और सिद्ध इच्छा को अनुभव से करते जाओ, मालूम करते जाओ। यही तो यीशु मसीह चाहता है। इसलिए उसने हमारे मन को शुद्ध किया, पवित्र किया, नया किया। इसलिए उसने हमें पवित्र किया ताकि हम अपने पिता की भली इच्छा को जाने। क्योंकि Bible कहती है, परमेश्वर की ये वाणी है कि जो उसने योजनाएं बनाई हैं हमारे लिए वो सब भली हैं, कोई भी हानि की नहीं है, सब लाभ की है सारी वो योजनाएं। हालेलुया। ये हमें याद रखना है, अपने मन को बताना है ताकि मैं प्रभु की भली इच्छा को जान सकूं। इसलिए अगर मान लीजिए कहीं आप काम करते हैं और गलत चीजें सामने आ रही हैं आपकी, आजकल यंग लड़के कैटरिंग का काम करते हैं, कैटरिंग का काम, मेहनत करना कोई बुराई नहीं है, लेकिन कैटरिंग काम में क्या होता है, गलत दिशा में आप जाते हैं, आप गलत काम भी करने लगते हैं। दारू की पार्टी हो रही है, आप दारू का गिलास भी उठा लेते हैं। Praise the Lord. हमको हमेशा याद रखना है कि हम प्रभु के हैं, हमारा जीवन प्रभु को है। हमारे इसीलिए बच्चों का कलीसिया आना बहुत जरूरी है। अगर आप अपने बच्चे को कलीसिया में नहीं लाएंगे, आपका बच्चा आपके बगल में, आपके पड़ोस में ही पाप में पड़ जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा, पता नहीं चलेगा, नहीं पता चलेगा।
जब हो चुकेगा तब आपको समझ में आएगा। आप नहीं जानते हैं, परमेश्वर का वचन जब आपके अंदर जाएगा ना, वो डर पैदा करता है, वो आपके अंदर डर पैदा करता है। परमेश्वर का वचन आपको बताता है कि नो, मुझे गलत नहीं करना कुछ भी, मुझे कोई पाप नहीं करना है, नहीं, मुझे शरीर के लिए नहीं जीना है, मुझे आत्मा के लिए जीना है। लेकिन वो कहां होगा? जब आप वचन पे आएंगे, कलीसिया में आएंगे। आप अपने बच्चों को नहीं लाते मेरी बहन, ये बहुत गलत है, क्योंकि आपके बच्चों को वचन सुनना बहुत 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 जरूरी है। खाना खाने से बहुत जरूरी है, पढ़ाई करने से ज्यादा जरूरी है वचन सुनना। लेट उठते मारिए, झापड़ मारिए उनके मुंह पर, नहीं आते हैं मारिए, लेकिन लेकर आइए। नर्क में जाने से अच्छा है कि बच्चा मार खा ले। हेलो, नर्क में जाने से अच्छा है कि आपका बच्चा आपका थप्पड़ खा ले। नर्क की आग में जाने से अच्छा है। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है कि संसार के सदृश ना बनो। इसलिए उसने वाचा दी उत्पत्ति नौ का आठ और नौ कि आने वाला तेरा वंश इस आशीष को पाएगा। उत्पत्ति पंद्रह का चार, इब्राहिम को परमेश्वर ने चुना, उस देश से निकाल के लेके आया इब्राहिम को परमेश्वर ने। और ये चौथी वाचा है जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। चौथी बार परमेश्वर ने वाचा बांधी इब्राहिम के साथ कि मैं कौन हूं। Praise the Lord. Hello, मैं कौन हूं? अब्राम को इब्राहिम बनाया। यीशु मसीह धरती पर क्यों आया? ताकि अब्राम से इब्राहिम बनाए आपको। Hello, praise the Lord. Abram का मतलब क्या है? घमंडी। अब्राम का मतलब क्या है? मैं अपने बारे में सोचने, घमंडी। और अब्राहिम का मतलब क्या है? अनुग्रह है। Praise the Lord. Abram और अब्राहिम में क्या फर्क है? एक शब्द का फर्क है, उसका है, उसका शब्द का नाम है हे।
इब्रानियों के शब्दकोश में जो पांचवां अक्षर है हे, उसका मतलब है अनुग्रह। अगर आप इब्रानी पढ़ेंगे, आप हिब्रू पढ़ेंगे, हिब्रू का पांचवां शब्द है हे, हे का मतलब है अनुग्रह। तो परमेश्वर ने उस अनुग्रह के शब्द को, उस अनुग्रह को अब्राम में जोड़ दिया और अब्राम बन गया Abraham. Praise the Lord, hallelujah. तभी तो उसके जीवन में तभी तो उसके जीवन में परमेश्वर का परमेश्वर का अनुग्रह काम किया। तभी तो परमेश्वर बोलता है बारह का तीन में, जो तुझे आशीष देगा मैं उसे आशीष दूंगा, जो तुझे कर्ज देगा मैं उसे कर्ज दूंगा। Praise the Lord. क्योंकि वो आशीषों का पिता है, वो अनुग्रह का पिता है, उसे परमेश्वर ने अनुग्रह का पिता बनाया। आज जब अब्राहम से जुड़ते हैं तो अब्राहम की सारी आशीषें हमारे जीवन में काम करती हैं। यीशु मसीह धरती पर क्यों आया? ताकि हमें अब्राहम से अब्राहिम बना दे। Praise the Lord, hello. इसलिए उसने हमारे हमारे मन को नया किया, हमें नया जीवन दिया। पंद्रह का चार।
तब यहोवा का यह वचन उसके पास पहुंचा, यह तेरा वारिस न होगा, तेरा जो निज पुत्र होगा वही तेरा वारिस होगा।
हाँ हाँ पांचवा।
और उस उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दृष्टि करके तारांगन को गिन, क्या तू उसको गिन सकता है?
हम्म
फिर उसने उससे कहा, तेरा वंश ऐसा ही होगा।
आमीन। इब्राहिम कितने साल का था? नब्बे साल का, बूढ़ा हो गया था। उसकी बीवी अस्सी साल की बूढ़ी हो गई थी। उसकी गर्भ की दशा बिल्कुल खत्म हो गई थी, गर्भ की दशा मर गई थी। आप जानते हैं एक औरत के अनुसार। Praise the Lord. Ibrahim को कब वादा किया ये? जब वो बूढ़ा था, जब उसके कोई बच्चा नहीं था। और वो क्या बोलता है? बाहर आ जा और देख आकाश में, इन तारों को गिन सकता है तो इन तारों को गिन। आकाश में तो जितने तारे देखता है उतना तेरा वंश होगा। उस समय तक इब्राहिम का एक भी बच्चा नहीं था। क्या किया इब्राहिम ने? विश्वास किया। और Bible क्या कहती है, छठा वचन, कि उसने विश्वास किया और उसकी विश्वास को धार्मिकता गिना गया। Praise the Lord. और हुए। आज हम इब्राहिम की वंश से हैं।
परमेश्वर ने जो कहा था कि तेरा परिवार, तेरा वंश तारों से, आकाश के तारों से भी कहीं ज्यादा होगा। उसने ये नहीं कहा कि परमेश्वर अभी तो मेरा एक भी बेटा नहीं है। उसने विश्वास किया, यस तूने कहा है होगा। परमेश्वर ने कहा है होगा। जहां से तू चलेगा हजार दुश्मन इधर गिरेंगे, हजार लाखों दुश्मन इधर गिरेंगे। Praise the Lord. आप विश्वास करिए ऐसा ही होगा। भजन संहिता इक्यानवे का ग्यारह, भजन संहिता इक्यानवे का ग्यारह। हम लोग डरते हैं, हम लोग संसार से डरते हैं, समाज से डरते हैं, अपने पड़ोसी से डरते हैं। Praise the Lord. भजन संहिता इक्यानवे का ग्यारह पढ़िए।
ग्यारह
हालेलुया, पढ़िए।
ग्यारह ना, क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निमित्त आज्ञा देगा कि जहाँ कहाँ कहीं तू जाए वे
हाँ, इक्यानवे, सातवां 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 सातवां।
तेरे निकट हजार और तेरी दाहिनी ओर दस हजार गिरेंगे, परंतु वह तेरे पास न आएगा।
Praise the Lord. कोई दुश्मन आपका बाल बाका नहीं कर सकता है। ये परमेश्वर का वचन है, ये परमेश्वर के मुख से निकली हुई वाणी है। हमको इस वचन को थाम के रखना है। यस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको हर गली में अपने दुश्मन बनाने हैं। पता चला ये मेरा वचन है, चलो इससे भी लड़ाई कर लो, इससे भी लड़ाई कर लो, इसका भी छीन लो, उसका भी छीन लो, मेरे प्रभु ने तो वादा किया है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर के वादे जो हमारे लिए हैं उनको हमें अपना बनाना है, उनको हमें अपना बनाना है। इब्राहिम ने अपना बनाया, इब्राहिम ने अपना बनाया। कई बार हम हम जानते हैं, Bible में लिखा हुआ है कि परमेश्वर अपने समय पे काम करता है। लिखा है कि नहीं लिखा? Praise the Lord. हाँ कि ना? Bible में लिखा हुआ है कि परमेश्वर अपने समय पे काम करता है, लेकिन फिर भी हम जल्दबाजी करते हैं। कोई काम करने के लिए हम तैयार नहीं, प्रभु तो करेगा लेकिन हम भी कर लें। लेकिन जब हम असफल होते हैं तब हमें एहसास होता है कि परमेश्वर के बिना हम कुछ नहीं कर सकते।
Praise the Lord. वचन के साथ अगर आप चलेंगे मेरे भाई तो परमेश्वर, देखिए जब आप परमेश्वर को जानेंगे तो आप उसकी आत्मा को जानेंगे, आप उसके मन को जानेंगे। योना नबी जो कि परमेश्वर का चुना हुआ था, उसको परमेश्वर ने कहा जा नीनवे देश में जाकर ये सुसमाचार दे के परमेश्वर चालीस दिन के बाद नीनवे देश को खत्म कर देगा। लेकिन योना नबी परमेश्वर की इच्छा को पूरा ना करते हुए वो उसकी उपस्थिति से भाग गया तरशीश की तरफ, एक जहाज में चला गया। योना नबी जो परमेश्वर को जानता था, जो परमेश्वर को समझता था, वो जानता था उसके मन में क्या है। Praise the Lord. वो गया और तूफान आया वहां पर, उस समुद्र में तूफान आया, जिस जहाज पे वो था वहां तूफान आया। Praise the Lord. और सब लोग मल्लाह, जितने कैप्टन थे, जितने वो लोग थे, डर गए कि अब हम लोग बचेंगे नहीं। लेकिन योना नबी नीचे जाकर आराम से सो रहा है, आराम से सो रहा है। उसने कहा पूरा जहाज में हलचल है और ये आदमी सो रहा है। वो सब लोग गए उसके पास, क्यों भाई तू क्यों क्यों सो रहा है, क्या प्रॉब्लम है, और ये हो रहा है तुझे कुछ पता है, तूफान आ गया? कहता हाँ, ये तूफान मेरी तरफ मेरी वजह से है, क्योंकि मैंने परमेश्वर की इच्छा पूरी नहीं की, मैंने उसकी आज्ञा नहीं मानी, इसलिए तूफान आया है। मुझे उठा के नीचे फेंक दो, तूफान खत्म हो जाएगा। Praise the Lord. वो जानता है परमेश्वर को। हेलो। और उन्होंने जैसे ही योना नबी को फेंका, तूफान थम गया और एक मगरमच्छ ने योना नबी को अपने अंदर ले लिया। Praise the Lord. जब आप अपने मन को परमेश्वर के लिए समर्पित करेंगे, आप परमेश्वर के आत्मा को जान पाएंगे, उसके मन में क्या है। पहला कुरिन्थियन दो का पंद्रह, फर्स्ट कोरिन्थियन दो का पंद्रह कहता है कि आत्मिक जन सब चीजों को परखता है। यीशु मसीह धरती पर क्यों आया? ताकि आप आत्मिक जीवन जिए, आत्मिक जिंदगी हम जिए, शरीर की जिंदगी ना जिए। परमेश्वर नहीं चाहता है कि हम शरीर का जीवन जिए, परमेश्वर चाहता है कि हम आत्मिक जीवन जिए। क्योंकि क्या कहता है वो? आत्मिक जन सब कुछ जांचता है, परंतु
आत्मिक जन सब आप किसी से जांचा नहीं जाता।
परंतु आप किसी से नहीं जान, उसको कोई नहीं जांच सकता। जो शरीर में है वो आत्मिक आदमी को नहीं जांच पाएंगे, आत्मिक आदमी उसको जांच लेगा। इसलिए प्रभु कहता है, जांचता है, प्रभु चाहता है कि हम लोग आत्मिक जीवन जिएं।
ताकि हम किसी शरीर के द्वारा, किसी शारीरिक आदमी के द्वारा पछाड़ ना खाएं, हार ना जाएं। इसलिए वो कहता है आत्मिक जीवन जीना शुरू करो, आत्मा से देखो, आत्मा से सुनो, आत्मा से बोलो। लेकिन ये आपके लिए प्रश्न चिन्ह है, ये आपके लिए भेद की बात है कि मैं आत्मा से कैसे देखूं, मेरी आत्मा मुझे दिखती नहीं है, मैं उससे कैसे देखूं। Praise the Lord. आप कहेंगे मेरी आत्मा मुझे नहीं दिखती है तो मैं अपनी आत्मा से कैसे देखूं? क्योंकि आपने आत्मिक, अपने आत्मा को आपने यूज करा ही नहीं है। हालेलुया। आप आत्मिक जीवन कैसा होता है आप समझ नहीं पा रहे हैं। आपका शरीर कुछ नहीं है, आपकी इंपॉर्टेंस, आपकी जो कीमती चीज है वो है आत्मा, शरीर नहीं है। आपकी डेथ हो गई, इमीडिएट आपके रिश्तेदार भगाएंगे घर से, शरीर को निकालो, बदबू आ रही है, आपका नाम भी कोई लेना नहीं चाहेगा, निकालो निकालो निकालो। वैल्यू किसकी थी? आत्मा की। और आप आप आत्मा की वैल्यू नहीं समझ रहे हैं। आत्मा कैसे आपकी जिंदा होगी, कैसे आप उनके अनुसार चलेंगे? जब प्रभु के वचन के अनुसार आप चलेंगे, आप आत्मिक जीवन जीना शुरू कर देंगे, तब आपको महसूस होगा आत्मिक जीवन में क्या है, आत्मिक शक्तियां क्या हैं। Praise the Lord. तूफान आया, चेले चिल्ला रहे हैं, डर रहे हैं, यीशु सो रहा है, क्योंकि वो आत्मिक जीवन जी रहा है, वो आत्मा में जी रहा है, उसको पता है मैं डांटूंगा शांत हो जाएंगे। आपके लिए तूफान की वैल्यू है, आपके लिए हवाओं की वैल्यू है। अरे हवा चल रही है यार, अरे बारिश आएगी यार, क्या होगा? उसके लिए वैल्यू नहीं है। वो आत्मिक जीवन से वो बोलेगा बरसात रुक जा, चल हट हट बादल, चल हट, चुप जा, चलो तुम लोग जाओ मैं आ रहा हूं। वो नाव में चले गए, यीशु आया पानी पे चलता हुआ। आत्मिक जीवन जी रहा है वो। आपके लिए वैल्यू, अरे यीशु मसीह पानी पे चल रहे हैं, मैं आ जाऊं? आ जा। अरे तेरी आत्मा को जिंदा किया मैंने, आ जा। आपके लिए इतनी बड़ी बात, अरे और तो पानी पे चल रहा है। अरे हमें परमेश्वर ने बनाया ही इसीलिए, लेकिन आप लोग समझ नहीं रहे हैं। आप लोग वो जीवन जीना नहीं चाहते हैं जो परमेश्वर चाहता है।
यीशु को पाने के बाद भी नौकरी, बिजनेस, मेरा काम, ये काम, वो काम, उसी में लगे हुए हैं आप। कहां से खाऊंगा ये, कहां से खाऊंगा, अरे हटी है, कोई वैल्यू नहीं है इसकी, कोई वैल्यू नहीं है। Praise the Lord. मैं आत्मिक जीवन जीता हूं। मेरे घर में अगर कोई मुझसे मिलने के लिए आता है और मुझे पता है कि मुझसे क्या बात करनी है, और मुझे पता है वो आदमी फिजूल की बातें कर कर मेरा टाइम वेस्ट करता है और वो ज़बरदस्ती मिलने के लिए आ रहा है, मैं प्रार्थना करके उसी समय प्रार्थना करता हूँ, परमेश्वर ये ज़्यादा समय ना ले, जो बातें करनी है इसको बुद्धि उतनी दीजिए ही मत कि फालतू बात करे। मैं उसको बांधता हूँ, आता है वो वही बात करके निकल जाता है। वही आदमी जो दो हफ्ते पहले दो घंटे ले रहा था वो दो मिनट में बात की चला गया। ये आपके ऊपर है, आप सामने वाले के मन को पढ़ सकते हैं। आप अगर आत्मिक जीवन जिएंगे तो आप सामने वाले के मन को पढ़, आप जान सकते हैं वो क्या चाहता है, लेकिन आप जानना नहीं चाहते क्योंकि आप शरीर से निकलना ही नहीं चाहते आप। Praise the Lord. तो परमेश्वर क्या चाहता है कि हम अपने मन को इस तरीके से बनाएं ताकि हम परमेश्वर की जो आशीषें हैं, वो जो प्रोमिसेस हैं, उसको समझ सकें। हालेलुया। दूसरा पॉइंट आता है कि यीशु मसीह धरती पर इसलिए आया ताकि वो यहां की परंपराओं को तोड़ सके। यहां की परंपराओं को तोड़ने के लिए आया वो, यहां के अंधविश्वासों को तोड़ने के लिए आया, यहां के रीति रिवाजों को तोड़ने के लिए आया वो। Hallelujah, praise the Lord. लूका आठ छियालीस से अड़तालीस के बीच में एक औरत जिसको बारह साल से लहू की बीमारी थी, हालेलुया, लहू की बीमारी थी। उस समय दो हज़ार साल पहले औरत का लहू बहना, उसको समझते थे कि वो पापन है, समझते थे कि वो अशुद्ध है। आज भी कई जगह समझते हैं, कई ऐसे परिवार हैं, कई ऐसी जातियां हैं जिसमें औरत का लहू जब बहता है तो उसको अशुद्ध समझते हैं, उसको किचन के अंदर जाने नहीं देते हैं। Hallelujah, praise the Lord. तो उस समय दो हज़ार साल पहले ये परंपरा था, परंपरा थी कि औरत को अगर लहू बह रहा है तो वो अशुद्ध है। और एक औरत का बारह साल से लगातार लहू बह रहा था। आप सब जानते हैं इस कहानी को। हालेलुया।
अब उसने अगर मन में ठानी, उसने क्या मन में ठानी कि मैं अगर यीशु मसीह के वस्त्र को भी छू लूंगी तो मैं चंगी हो जाऊंगी। Praise the Lord. उसने क्यों ठाना ये मन में? ताकि वो लहू से थी और वो नहीं चाहती थी कि कोई मुझे देखे कि यीशु मसीह मुझे छू रहे हैं, इसलिए चुपके से जाकर उसके वस्त्र को छूकर मैं चंगी हो जाऊंगी और परंपरा की परंपरा बंधी जाएगी और लोग मुझसे मुझे मारेंगे नहीं और मुझे वो दोषी नहीं ठहराएंगे। इसलिए वो चुपके से जाना चाहती थी और परमेश्वर के वचन को छूकर आना चाहती थी, और उसने किया। हजारों की भीड़, कमजोर औरत, कैसे वो गई होगी, रेड़ती हुई गई होगी, कोनियों के बल गई होगी, कैसे गई होगी। हजारों की भीड़ यीशु मसीह को घेरे हुए थी और उसने उस चोगे को पहचान लिया। Praise the Lord. जब आपके मन में समर्पण होता है ना, जब आपके मन में आप धारण कर लेते हैं कि मुझे प्रभु को पाना ही है, तो प्रभु मिलता है। वो हजारों की भीड़ में हजार यहूदियों के चोगे, हजार यहूदियों के कपड़े एक से, लेकिन उस औरत ने मन में ठान लिया था कि मैं उस वस्त्र को छूंगी और चंगी हो जाऊंगी। <coughs> Bible कहती है कि वो गई और उसने वस्त्र को छुआ और चंगी हो गई। हालेलुया। लेकिन यीशु मसीह जो कि परंपरा को तोड़ने के लिए आए थे, अंधविश्वास को मिटाने के लिए आए थे, यीशु मसीह ने कहा कौन है भाई, किसने छुआ मुझे, किसने छुआ? एक बार नहीं दो बार पूछा। आज तक यीशु मसीह ने किसी से नहीं पूछा कि मुझे क्यों छुआ, लेकिन यहां पर पूछा कि मुझे किसने छुआ। पतरस ने कहा, हे प्रभु, हजारों की भीड़ तुझे घेरे हुए हैं, तेरे ऊपर लोग गिर रहे हैं और तू कह रहा है किसने छुआ? कहता नहीं, किसी ने छुआ है क्योंकि उसके छूने से मेरी सामर्थ निकली है। Praise the Lord. मुझ में से सामर्थ निकली है। हालेलुया, प्रेज़ the Lord. वो औरत वहां थी, <coughs> दुबकी हुई थी, वो औरत छुपी हुई थी। अरे अरे मैं कहीं सामने आ गई और लोगों को पता लग गया कि मैं लहू से हूं, मेरा लहू बह रहा है, तो मुझ पर व्यवस्था के अनुसार लोग पत्थर मार के खत्म कर देंगे। छुपी हुई थी वो, और यीशु मसीह चाहते थे कोई सबके सामने आए, इसलिए वो पहले तक किसने छुआ, कौन है यहां पर? वो निकल के बाहर आई। उसने कहा प्रभु मैं हूं, मैंने तुझे छुआ। क्यों छुआ? क्योंकि मैं बारह साल से लहू से परेशान थी, मेरे पास सारे पैसे खत्म हो गए, सारे डॉक्टरों को दिखाया, मैं कमजोर हो गई और मैं इस परंपरा से बंधी हुई थी, इसलिए मैंने आकर तुझे छुआ ताकि मैं शुद्ध हो जाऊं, पवित्र हो जाऊं। हालेलुया, प्रेज़ the Lord. क्या कहती है? परंतु यीशु ने कहा किसी ने मुझे छुआ है क्योंकि मैंने जान लिया है कि मुझ में से सामर्थ्य निकली है। सैंतालीस।
जब स्त्री ने
जब स्त्री ने देखा कि मैं छिप नहीं सकती, मैं बच नहीं सकती। Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर आपके अंधकार को आपसे दूर करना चाहता है। वो जो स्त्री थी वो अंधकार में बैठी हुई थी, वो यीशु को जानती थी, वो जानती थी कि यीशु मसीह सामर्थी है, मैं उसको छू लूंगी तो चंगी हो जाऊंगी। लेकिन फिर भी एक अंधकार था, वो अंधकार था क्या? परंपरा। परमेश्वर उस परंपरा से निकालना चाहता था उस स्त्री को। परमेश्वर हमें अंधकार से निकालना चाहता है, तभी तो वो कहता है मैं ज्योति हूं, जो मेरे सामने आएगा, जो मेरे साथ चलेगा, वो अंधकार से दूर हो जाएगा। हालेलुया। वो कांपती हुई आई और उसके पांवों पर गिरकर लोगों के सामने उसने बताया कि मैंने किस कारण से तुझे छुआ है और क्यों कर मैं चंगी हो गई। हालेलुया। उसने बताया कि मैं लहू से थी। हालेलुया। मेरी बहन, यीशु मसीह धरती पर इसलिए आया ताकि वो परंपराओं को तोड़ सके। यीशु मसीह ने बताया दुनिया को, है दुनिया वालों, जिस औरत को तुम लोग अशुद्ध समझते हो उसने मुझे छुआ है और मैं पवित्र हूं। Praise the Lord. Hello, हमें अंधकार में नहीं जीना मेरे भाई। मेरे पिता ने क्या कहा था, मेरी मां ने क्या कहा था, मेरा पड़ोसी क्या कहता, नहीं। अंधकार आपको परमेश्वर से दूर करता है। आपके झूठे रीति रिवाज परमेश्वर से दूर करते हैं। नहीं यार, बड़ी बहन क्या बोलेगी, मम्मी क्या बोलेगी, पापा क्या बोलेंगे, यार कर लेते हैं यार, थोड़ा उनका भी सुन लेते हैं। नहीं, हालेलुया। यहां एक और है कोढ़ी। दो हज़ार साल पहले कोढ़ी, जब किसी को कोढ़ हो जाता था तो व्यवस्था के अनुसार वो शहर के अंदर नहीं रह सकता था। उसे काला कंबल ओढ़कर, वो आंखें सिर्फ उसकी दिखनी चाहिए, और उस काला कंबल ओढ़कर हमेशा उसको बैठे रहना शहर के बाहर। और अगर मान लो उसके पास से कोई आदमी गुजरता था तो ये उसकी उसको आ, उसको एक ड्यूटी दी गई थी कि तुझे बोलना है अशुद्ध अशुद्ध अशुद्ध, ताकि लोग जो बाहर से समझ रहे हैं वो समझ जाएंगे अरे ये कोढ़ी है, तो दूर से निकलेंगे वो। Praise the Lord. ऐसा रीति रिवाज थी उस समय कोढ़ियों के लिए। कोढ़ी को छू नहीं सकते थे, उसके घर वाले उसको अपने घर में रख नहीं सकते थे, वो शहर की सीमा के बाहर, घर का बचा हुआ खाना उसको मिलता था।
और वो भी फेंक कर देते थे बच्चे, बीवी फेंक कर देती थी, उसे कोढ़ हो गया था। लेकिन जब उसने यीशु मसीह को सुना, जब उसने यीशु मसीह के वचन को सुना, उस उपदेश को सुना यीशु मसीह के कि धन्य है वो जो मन का दीन है, क्योंकि पृथ्वी का स्वर्ग का अधिकारी वही होगा। धन्य है जो नम्र है, क्योंकि पृथ्वी के अधिकारी वही होंगे। जब उसने वचन सुना, प्रेज़ the Lord, उसका मन संसार की वजह से अशुद्ध था कि कोढ़ मुझे हुआ है तो मेरी क्या गलती है, लेकिन because of this कोढ़ मेरे बच्चे मेरे पास नहीं आते, मेरी बीवी मेरे पास नहीं आती, मेरे अपने मेरे पास नहीं आते, मुझे तुच्छ समझते हैं। लेकिन जैसे ही उसने यीशु के वचनों को सुना, उपदेशों को सुना कि धन्य है वो जो मन का शुद्ध है, क्योंकि वही परमेश्वर को देखेगा। हालेलुया। तब उसने जाना यीशु का वचन क्या कहता है, कीमत शरीर की नहीं है, कीमत मन की है। यीशु के वचन क्या कहते हैं कि परमेश्वर के लिए आपका शरीर मूल्यवान नहीं है, आपका मन मूल्यवान है। इसलिए वो कहता है कि जब हम कलीसिया आए तो कौन सा मन लेके बैठे। परमेश्वर आपके शरीर को नहीं देख रहा, परमेश्वर आपके मन को देख रहा है कि आप किस मन से यहां पर बैठे हैं, किस मन से आप प्रभु के वचन सुन रहे हैं और किस मन से आप प्रभु से प्रेम कर रहे हैं। ये जो कोढ़ी था, जब इसने वचन सुने, ये यीशु मसीह के पास आया, घुटने टेके, दंडवत किया उसने और यीशु से क्या कहा? मरकुस एक चालीस चालीस से बयालीस, मरकुस एक चालीस इकतालीस बयालीस, वो यीशु मसीह से कहता है कि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर और चाहे तो ना कर। मुझे अब शरीर का शुद्धता नहीं चाहिए, मुझे मन की शुद्धता चाहिए। Praise the Lord. क्या लिखा हुआ उसके पास आकर उसने क्या कहा? यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। Praise the Lord, hallelujah. मन की शुद्धता ही परमेश्वर को पसंद है मेरी बहन। इसलिए जब हम कलीसिया में बैठते हैं, हम अपनी मन की शुद्धता पर हमको हमें जांचना है, हमारे मन शुद्ध है कि नहीं है। Praise the Lord. उस परंपरा को तोड़ने के लिए यीशु मसीह आया जो कोढ़ियों के साथ थी। और क्या किया यीशु मसीह ने? उसने कहा मैं चाहता हूं तू शुद्ध हो जा, और कोढ़ी को छुआ। जा याजक को बता, Praise the Lord. परमेश्वर की नजर में कोई अशुद्ध नहीं है। इसीलिए यीशु मसीह ने अपने शरीर पर उनतालीस कोड़ों की मार खाई, इसलिए उसने हर बीमारी को नाश किया। किसी बीमारी की वजह से अगर आप अपने आप को अशुद्ध समझते हैं तो नहीं, क्योंकि यीशु मसीह हर बीमारी के लिए लहू बहा चुका है, हर बीमारी के लिए कोड़े खा चुका है। इसलिए हमें किसी एक बीमारी के लिए अपने आप को अशुद्ध नहीं समझना है और किसी दूसरे को भी नहीं समझना है। अगर आपका पड़ोसी बीमार है, उसके घर जाइए, उसकी सेवा करिए, उसकी सहायता करिए। आपके पास रोटी है, रोटी खिलाइए। पैसा है, पैसा दीजिए, नहीं है सेवा करिए। जरूरी नहीं कि हमको सेवा, हम, हम सेवा पैसे से ही होती है, आप अपने शरीर से उसकी सेवा कर सकते हैं। हालेलुया। आपके पड़ोसी हैं, अगर वो खाना नहीं बना सकते, जाइए उनके घर में जाकर खाना बनाइए। मेरे घर में आइए, खाना बनाइए। हालेलुया। बबीता देख रही है क्या हो रहा है। <laughs> आमीन। परमेश्वर शुद्धता चाहता है, इसलिए वो चाहता है कि हम इस दुनिया के परंपराओं से निकलकर बाहर आए, ताकि परमेश्वर की योजनाओं को, अपने उस प्रोमिसेस को समझ सकें जो परमेश्वर के मुख से निकला है हमारे लिए। हमें उस प्रॉमिस को समझना है। हालेलुया। इसीलिए देखिए, इस प्रॉमिस जो परमेश्वर दो हज़ार साल पहले देखा है, इफिसियों एक का तीन, आपको नहीं पता कि आप कितने धनी हैं। इस वायदे को आप देखिए, परमेश्वर आपको सब कुछ दे चुका है। इफिसियों एक का तीन,
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो।
कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दी है।
Praise the Lord. परमेश्वर का धन्यवाद हो क्योंकि उसने मसीह में हमें सब प्रकार की स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आशीषें दे चुका है। वो सारी आशीषें। Praise the Lord. परमेश्वर ने आपको नई सृष्टि क्यों बनाया है? ताकि धरती पर रहकर आप स्वर्ग का अनुभव करें। परमेश्वर चाहता है कि आप धरती पर रहते हुए स्वर्गीय अनुभव करें। इसलिए उसने कहा है कि आपको स्वर्गीय स्थानों पर उसने बिठाया है।
आप स्वर्गीय स्थानों में चुने गए, स्वर्गीय स्थानों के लिए चुने गए हैं। इसलिए Bible कहता है कि स्वर्गीय स्थानों पर, स्वर्गीय वस्तुओं पर ध्यान लगाओ। अपना अपना ध्यान कहां लगाओ? स्वर्गीय वस्तुओं पर। शरीर की चीजें, दुनिया की चीजों पर मत ध्यान लगाओ, अपना ध्यान वहां लगाओ स्वर्गीय चीजों पर। Praise the Lord. स्वर्गीय वस्तुओं पर ध्यान लगाओ, क्योंकि वही वस्तुएं हैं आपके लिए। पुराना जो जीवन था वो तो चला गया। इसलिए परमेश्वर ने हर प्रकार की आत्मिक आशीषें आपको दे दी हैं। आत्मिक आशीषें आपको दे दी हैं। तो आपको किसमें जीना है? जब आप आत्मा में जिएंगे तो आप उन आशीषों को ग्रहण कर सकेंगे, आप उन आशीषों को महसूस कर सकेंगे और उसका सुख भोग सकेंगे। अगर शरीर में जिएंगे तो उस आत्मिक आशीषों को आप महसूस नहीं कर पाएंगे, नहीं महसूस कर पाएंगे आप। आत्मिक जीवन हमें जीना है, यही तो यीशु बताने के लिए आया है, धरती पर आया है यीशु। क्यों? क्योंकि अब से तुम्हें शारीरिक जीवन नहीं जीना है, आत्मिक जीवन जीना है। Praise the Lord. तुम्हें अपनी वसीयत को जानना है, तुम्हें अपनी शक्ति को, अपने खजाने को जानना है कि तुम्हारे पास क्या है। हम अपनी धरती की शारीरिक चीजों को देख रहे हैं, एक पलंग है, एक चारपाई है, कुर्सी है, फ्रिज है और एक टीवी है, यही है मेरा सब कुछ। मेरे भाई, हमारी कीमत इनसे बहुत बड़ी है। Praise the Lord. क्योंकि हम संसार के लिए, शारीरिक चीजों के लिए नहीं है, हम आत्मिक चीजों के लिए हैं, हम स्वर्गीय स्थानों के लिए हैं। हालेलुया। इसलिए उसी तरीके से हमें रहना है, उन्हीं चीजों को अपना बनाना है। Praise the Lord. उन्हीं चीजों को अपना बनाना है जो जो आत्मिक हैं, जो शारीरिक है नहीं। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए जो आशीषें आपको मिली हैं दुनिया के सामने अंगीकार करना है। पढ़िए भजन संहिता सड़सठ का सात, अंतिम वचन पढ़ेंगे, देखेंगे। भजन संहिता सड़सठ का सात।
परमेश्वर हमको आशीष देगा और पृथ्वी के दूर दूर देशों के सब लोगों उसका भय मानेंगे।
Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर हमें आशीष देगा और हम, परमेश्वर हमें आशीष देता है कि पृथ्वी के कोने कोने के लोग उसका भय माने। हमारे जीवन को देखकर आपका पड़ोसी परमेश्वर का भय मानना चाहिए।
आपको जो आशीषें दी हैं, अगर उन आशीषों के संग आप जीवन जिएंगे तो आपका पड़ोसी कहेगा ये क्या हो रहा है इसके साथ। Praise the Lord. आप लोग समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? अगर आप आत्मिक आशीषों के संग जिएंगे तो आपका पड़ोसी, आपका सोसाइटी आपको देखकर अचरज में हो जाएगा कि ये लोग कैसे जी रहे हैं, कौन है ये लोग। Praise the Lord. आत्मिक जीवन जीना है, आत्मिक आशीषों के संग हमें धरती पर रहना है, हमें अपनी शक्ति को समझना है। शरीर को वैल्यू देना अगर आप बंद कर देंगे, आत्मिक जीवन अपने आप आप जीना शुरू कर देंगे। हम शरीर को वैल्यू देते हैं, हम शरीर के रिश्तों को वैल्यू ज्यादा देते हैं, परमेश्वर के रिश्तों को कम देते हैं। अपने जमीनी रिश्तों से ज्यादा हम परमेश्वर को वैल्यू नहीं देते। मेरी बेटी, मेरा बेटा, मेरा पति, वो मेरे लिए ज्यादा वैल्यूएबल है परमेश्वर के बनस्पत। इसलिए हम उस आत्मिक चीज को नहीं समझ पा रहे हैं। हमारा सच्चा रिश्ता परमेश्वर से पहला है, बाद में पति से है, बाद में बच्चों से है, क्योंकि परमेश्वर ने हमको ये रिश्ते दिए हैं। और अगर परमेश्वर हमारे जीवन में सही है, ये रिश्ते सही बने रहेंगे। इसलिए पहले परमेश्वर का रिश्ता, जिस दिन हम परमेश्वर के रिश्ते को पहला मान देंगे और उसके अनुसार चलेंगे, आत्मिक जीवन जीना आप शुरू कर देंगे। Hello, praise the Lord. इसका मतलब ये नहीं कि आप शरीर की शरीर में काम ना करें, <coughs> शरीर में काम करें, संसार में काम करें, लेकिन जिंदगी जो जीना है अपने मन से, वो आपको आत्मिक जीवन जीना है। इसलिए वचनों को समझिए। इसलिए कलीसिया आना हमारे लिए जरूरी है कि हम वचनों को समझें और जाने कि यीशु मसीह क्यों आया धरती पर, ताकि हम उस पिता को जाने, उस प्रेम को जाने, समझें उसको, ताकि उस स्थिरता को पाएं कि हम हैं कौन। हालेलुया। पहला वचन, पहला यूहन्ना चार का सत्रह, पहला यूहन्ना चार का सत्रह।
इसी से प्रेम हमें सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हियाव हो, क्योंकि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी है।
Praise the Lord. यीशु मसीह बताने के लिए आया है कि जैसा इस समय स्वर्ग में मैं हूं, उसी वैसे ही आप इस समय संसार में हैं। Praise the Lord. उसका प्रेम आपके जीवन में कैसे स्थिर होगा? जब आप उस प्रेम को समझेंगे। आप जानते हैं इसका मतलब? आप इसका मतलब समझ नहीं रहे। जिस पल आप इसका मतलब समझेंगे आप उछल जाएंगे, आप जी नहीं, आप सो नहीं पाएंगे कि जो इस समय यीशु मसीह की स्थिति स्वर्ग में है वही स्थिति धरती पर मेरी है। जो सामर्थ यीशु के पास है वही मेरे पास है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? यीशु को पता है उसके सामर्थ का, हमें पता नहीं है, हमें पता नहीं। हम घूम रहे हैं, हमें पता नहीं। अभी गाड़ी की चाबी है। Praise the Lord. जब मुझे जब मैंने गाड़ी ली और मुझे गाड़ी की चाबी मिली तो मुझे पता है चाबी कहाँ है इसमें, मैं चाबी ढूंढ रहा हूं। Praise the Lord. जो इसको नहीं जानता होगा, आप में से कोई होंगे, आपके पास गाड़ी है, चाबी भी है, तब भी आप नहीं खोल पाएंगे। खोल भी, क्योंकि आपको पता ही नहीं कैसे यूज होती है। आपके पास गाड़ी है, आपके पास चाबी है, लेकिन आप उसमें बैठ ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपको पता ही नहीं कि खुलती कैसे, इसको यूज कैसे करते हैं। यही बताने के लिए आया यीशु मसीह। प्रेज़ the Lord, कि तुम अपने जीवन को यूज कैसे करो। यहोवा का सिम कार्ड लगा लो। हालेलुया। यहोवा का सिम कार्ड लगा लो, सारे एप्लीकेशन स्वर्ग की आपके अंदर आती रहेंगी, सारी एप्लीकेशंस। हालेलुया। और लाइव आप प्रभु को देखोगे, आप आराधना करोगे, आपको स्वर्ग दिखेगा, प्रभु दिखेगा। हालेलुया। उसका सिम कार्ड लगा लो बस। हालेलुया। और प्रार्थना करते रहो ताकि बैटरी चार्ज रहे। प्रार्थना नहीं करेंगे आपकी बैटरी चार्ज नहीं होगी। Praise the Lord. Mobile है आपके पास, सिम कार्ड है, लेकिन बैटरी चार्ज नहीं है क्योंकि आप प्रार्थना नहीं करते। क्यों? अरे पास्टर टाइम ही नहीं मिलता, क्या करूं, सुबह जाता हूं, शाम को आता हूं, रात को फिर खाना बनाना, फिर ये करना वो करना, अरे काम है कैसे करूं, पहले तो काम है बाद में प्रभु है, प्रभु तो मिल, मिल भी जाएगा, काम कैसे मिलेगा। Praise the Lord. अब आपकी बैटरी चार्ज नहीं है, आपका सब कुछ है, बैटरी चार्ज नहीं है आपकी, क्योंकि आप समय नहीं दे रहे।
बैटरी चार्ज के लिए आपको समय देना पड़ेगा। हालेलुया। मोबाइल की बैटरी चार्ज करने के लिए आप दो घंटे बैठ जाएंगे, नहीं नहीं बैटरी बहुत जरूरी है, लेकिन प्रार्थना के लिए दस मिनट नहीं, दस मिनट नहीं बैठेंगे। अरे वो तो चलते हुए कर लूंगा यार, चलते हुए कर लेंगे, ट्रेन में कर लेंगे प्रार्थना, क्या है। चार्ज, बैटरी, मोबाइल का चार्ज होना बहुत जरूरी है। यही फर्क है। अपनी बैटरी चार्ज करनी है, रोज प्रार्थना करो जिस तरह, तभी आप उसका कनेक्शन डायरेक्ट हो जाएगा आपका। हाँ, नहीं तो कुछ नहीं मिलने वाला। सब कुछ है आपके पास, कुछ भी नहीं है। कोई भी एप्लीकेशन आपके मोबाइल में अंदर ही नहीं जा रही है, बैटरी चार्ज नहीं है। हम बोल बोल के थक गए, पानी पी पी के हमारा गला सूख गया, क्योंकि आपकी बैटरी चार्ज नहीं है। चर्च आने से पहले आपको बैटरी चार्ज करनी पड़ेगी, वो भी प्रार्थना से। हालेलुया। तो आपको यहां पर आके वचन समझ में आएंगे, फिर आपको वचन का बोझ, वचन से प्यार होगा, आपको परमेश्वर से प्यार होगा, आपके अंदर तड़प होगी कि नहीं, हाँ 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 वचन और वचन मिले। लेकिन कई लोग ऐसे, अरे कब खत्म हो यार, बहुत बोल रहे हैं आज यार, ये पास्टर को माइक मिल जाए तो बंद ही नहीं करते। Hallelujah, praise the Lord. बहुत जरूरी है मेरी बहन, हमें अपने को चार्ज करना है और वो जो यीशु मसीह ने हमें जीवन दिया है उसका सही उपयोग करना है, एक एक मिनट का। हमारे पास वक्त नहीं है, कभी भी यीशु आ सकता है, we don't have time. मैं आपको फिर बता रहा हूं, समय नहीं है। कल को वो आया और अगर आप छूट गए तो आप बोलना मत, मुझे बोलना मत। या सात साल महाकाल का पीरियड होगा, कुछ भी काम नहीं होगा, आप नहीं जानते हो। इसलिए जानो आप, चर्च बहुत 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 जरूरी है, लेकिन उसके बिना हमारा जीवन नहीं है। वचन के बिना हमारा जीवन नहीं है, प्रार्थना के बिना हमारा जीवन नहीं है। अपने बच्चों को प्रभु का नाम दो, उसके कान में बोलो, यीशु ही है प्रभु और दूसरा नाम नहीं है इस धरती पर।
इस सच को ग्रहण कर लो मेरी बहन। यीशु आएगा बादलों पर लेके जाएगा। Praise the Lord. नोहा एक सौ बीस साल तक बोलता रहा, एक आदमी नहीं आया, लेकिन बचा कौन? नोहा। सारे बर्बाद हो गए, खत्म हो गए, उसके रिश्तेदार दोस्त सब खत्म हो गए। वो बोल बोल के थक गया। आज मैं बोल रहा हूं आपको, यीशु मसीह को समर्पित करो अपने आप को। चर्च रेगुलर आओ, वचन रेगुलर पढ़ो, प्रार्थना में रेगुलर रहो, तो ही हम बच पाएंगे। मैं सच कह रहा हूं, अपने आप को संभालो, जांचो। हालेलुया। प्लीज रेगुलर होइए, प्रभु को समय दीजिए। हालेलुया। आज का वचन हमने ग्रहण किया, आशीष पाया। एक साथ बोलेंगे यीशु मसीह की जय। बोलिए यीशु मसीह की।